हेलो और वेल्कम बैक टू माई चैनल इस्पाइस फियो रिल्ग्स गाईज आज के सेंटेस बहुत ही जादे इंपोर्टेंट है और कुछ इस तरीके से गाईज अगर आप उसे वर्ड वर्ड ट्रांसलेशन करेंगे तो आप खुद कन्फ्यूज हो जाएंगे तो गाईज तो टोटली फ्रीक्ड मी आउट जो मैंने आज देखा वहां मुझे एकदम से डरा दिया तो गाईज फ्रीक आउट इसका मतलब होते है कि डर जाना या डराओना तो वहीए बोली जो मैंने आज देखा वहां मुझे एकदम से डरा दिया what I saw today that totally freaked me out क्या तुम्हें डर नही या+, did that not freak you out, did that not freak you out, क्या तुम्हें डर नहीं लेगा क्या इसको आप ऐसे बोल सकते है कि डिंट you get scared, क्या तुम्हें डर नहीं लेगा, या, तुम कहा थी तुम कहा थी तो guys यह एक phrase है जब आप किसी से कुछ दिनों बाद मिलते हैं यानि कि 10 दिन 15 दिन बाद तो इस phrase का आप यूज कर सकते हैं कि तुम कहा थी कम से कम तुमको मुझे बताना चाहिए था at least you should have told me at least you should have told me कम से कम तुमको मुझे बताना चाहिए था कहने का मतलब है guys कि यह गायाव हो गई अचानक तो वही लड़का बोले है कि तुमको मुझे बता के जाना चाहिए था at least you should have told me मुझे खेद है कि मैंने आपको वापस फोन नहीं किया I'm sorry that I didn't call you back मुझे खेद है कि मैंने आपको वापस फोन नहीं किया I'm sorry that I didn't call you back मेरे पास कहने को कुछ नहीं था I didn't really know what to say I didn't really know what to say मेरे पास कहने को कुछ नहीं था I didn't really know what to say कहने का मतलब कि उस टाइम पे मेरे पास मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या बोलू I didn't really know what to say मैं समझ गया जब तुमने मुझे callback नहीं किया That was obvious when you didn't return my calls That was obvious when you didn't return my calls मैं समझ गया That was obvious आनि किया सपष्ट था When you didn't return my calls जब तुमने मुझे callback नहीं किया मैं बस कुछ वक्त अकेले रहना चाहती थी I just wanted to be alone for a while I just wanted to be alone for a while मैं बस कुछ वक्त अकेले रहना चाहती थी I just wanted to be alone for a while तुम्हें मुझे सफाय देने की ज़रुवत नहीं है You don't need to explain anything to me You don't need to explain anything to me तुम्हें मुझे सफाय देने की ज़रुवत नहीं है Guys आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि You don't need to explain yourself to me You don't need to explain yourself to me तुम्हें मुझे सफाय देने की ज़रुवत नहीं है You don't need to explain anything to me मैं गुस्सा नहीं हूँ I am not mad at you anymore I am not mad at you anymore यानि कि मैं अब तुम पर गुस्सा नहीं हूँ I am not mad at you anymore आप इसको ऐसे बोल सकते हैं guys I am not angry anymore I am not angry anymore मैं अब गुस्सा नहीं हूँ I am not mad at you anymore मुझे तुमसे मिलने की उम्मीद नहीं थी I didn't expect to see you मैं सिर्फ तुमसे सच सुनना चाहता हूँ I just want to hear the truth from you मैं सिर्फ तुमसे सच सुनना चाहता हूँ आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं guys I just want you to be honest with me I just want you to be honest with me मैं तुमसे मतलब मैं चाहता हूँ कि तुम मिले सच इमानदार बनो या आप इसको ऐसे बोल सकते हैं मैं सिर्फ तुमसे सच सुनना चाहता हूँ I just want to hear the truth from you I just want you to be honest with me मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता अगर तुम मुझे बताओगी नहीं I can't help you out if I don't know what's going on I can't help you out if I don't know what's going on कहने का मतलब है कि मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता I can't help you out if I don't know what's going on अगर मुझे पता नहीं चलेगी क्या हो रहा है I can't help you out मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता if I don't know what's going on मैं तुम्हारे साथ कभी भी कुछ भी बुरा नहीं होने दूगा तुम्हारे साथ जो भी हो रहा है हम उसे ठीक करेंगे तुम्हारे साथ जो भी हो रहा है हम उसे ठीक करेंगे तुम्हारे साथ जो भी हो रहा है हम उसे ठीक करेंगे whatever is going on in you तुम्हार साथ जो भी हो रहा है तुम्हार साथ या तुम्हारे अंदर जो भी हो रहा है we are gonna fix it, हम उसे ठीक करेंगे I will never let anything bad happen to you मैं तुम्हार साथ कभी कुछ भी बुरा नहीं होने दूगा whatever is going on in you तुम्हार साथ जो भी हो रहा है we are gonna fix it, हम उसे ठीक करेंगे क्या कुछ है कहने को तुम्हारे पास have you got something to say have you got something to say क्या कुछ है कहने को तुम्हारे पास have you got something to say या आप इसको ऐसे बोल सकते है do you have something to say क्या कुछ है तुम्हारे पास कहने को तुम बस अपने काम से काम रखो you just mind your own business you just mind your own business तुम बस अपने काम से काम रखो you just mind your own business हाँ मेरा उसके साथ चक्कर चल रहा था yes I had an affair with him yes I had an affair with him हाँ मेरा उसके साथ चक्कर चल रहा था yes I had an affair with him क्या यही सब जानना चाहती थी तुम is that all you wanted to know is that all you wanted to know क्या यही सब जानना चाहती थी तुम is that all you wanted to know तो guys इसको बता रही है बोले कि yes I had an affair with him हाँ मेरा उसके साथ चक्कर चल रहा था is that all you wanted to know क्या यही सब जानना चाहती थी तुम इधर उदर की बात मत करो साफ साफ बताओ don't beat around the bush tell me clearly don't beat around the bush tell me clearly इधर उदर की बात मत करो साफ साफ बताओ don't beat around the bush यानि कि इधर उदर की बात मत करो tell me clearly साफ साफ बताओ आप इसको ऐसे बोल सकते हैं कि cut the crap यानि कि बकवास बंद करो cut the crap या बोल सकते हैं कि cut the shit cut the shit या cut the crap या आप इसको बोल सकते हैं कि don't beat around the bush इधर उधर की बात मत करो, बकवास मत करो tell me clearly, साब साब बताओ यहाँ कोई बात करने का तरीका नहीं है this is not the proper way to talk this is not the proper way to talk यहाँ कोई बात करने का तरीका नहीं है this is not the proper way, यह कोई proper way नहीं है to talk, बात करने का, मैं यहाँ आने को मजबूर थी I was compelled to come here मैं यहाँ आने को मजबूर थी तो guys compelled का मतलब होता है कि मजबूरी है adjective है I was compelled to come here और guys compulsion का मतलब होता है कि मजबूरी मजबूरी compulsion अगर आपको इसको ऐसे भी बोल सकते है कि It was my compulsion to come here यानि कि मेरी मजबूरी थी यहाँ आना It was my compulsion to come here या I was compelled to come here मैं यहाँ आने को मजबूर थी अगर तुमने मुझे बुलाया नहीं होता तो मैं नहीं आती I wouldn't have come here if you hadn't called me तो guys यह conditional sentence है conditional third conditional third का मतलब होता है जब भी past में कुछ हो जाता है तो आप बोलते हो कि अगर मैंने ऐसा नहीं किया होता तो ऐसा हो जाता ऐसा किया होता तो ऐसा हो जाता तो वहाँ पे guys आप conditional third का use करते हो तो यहाँ पी यह बोल रहे कि अगर तुमने मुझे फुलाया नहीं होता तो मैं नहीं आती I wouldn't have come here if you hadn't called me तो guys आप इसको पलट के भी बोल सकते हैं कि If you hadn't called me I wouldn't have come here If you hadn't called me अगर तुमने मुझे बुलाया नहीं होता I wouldn't have come here तो मैं यहाँ नहीं आती मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम इतनी स्वार्थी हो जाओगी I had never thought that You would be so selfish I had never thought that You would be so selfish मैंने कभी नहीं सोचा था I had never thought that तुम इतनी स्वार्थी हो जाओगी You would be so selfish तुमें कोई अधिकार नहीं है मुझसे सवाल करने का You have no right to question me You have no right to question me तुमें कोई अधिकार नहीं है मुझसे सवाल करने का You have no right to question me तुमें क्यों लगता है कि कोई उसे मारना चाहता है Why do you think that someone wants to kill her why do you think that someone wants to kill her तुम्हें क्यों लगता है कि कोई उसे मारना चाहता है तो guys आप इसको ऐसी बोल सकते हैं कि what makes you think that तुम्हें ऐसा क्यों लगता है what makes you think that या what drives you think that तुम्हें क्यों लगता है तुम्हें ऐसा क्यों लगता है what makes you think that what drives you think that why do you think that someone wants to kill her कि कोई उसे मारना चाहता है हमें फसाया गया था we were bugged we were bugged हमें फसाया गया था तो guys यह passive eye sentence है we were bugged यानि कि हमें फसाया गया था guys bug का मतलब होते हैं कि फसाना ठगना या आप बोल सकते हैं we were deceived हमें धोखा दिया गया था we were cheated हमें cheat किया गया था तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं we were bugged हमें फसाया गया था अभी वहाँ से निकलो get out of there right now get out of there right now अभी वहाँ से निकलो get out of there right now मुँ धक लो कहीं ऐसा नहों कि कोई देख ले cover your face less anyone should see cover your face less anyone should see मुँ धक लो एसा नहों कि कोई तुम्हें देख ले तो guys less का मतलब होता है कि कहीं ऐसा नहों या ऐसा नहों जब भी आप less का यूज करते हो हमेशा उसके साथ should का यूज किया जाता है जैसे मैं बोलू कि वहाँ पे मत बैठो कहीं ऐसा नहों तुम गिर जाओ don't sit there less you should fall down don't sit there less you should fall down यानि कि वहाँ मत बैठो कहीं ऐसा नहों कि तुम गिर जाओ less you should fall down तो guys sentence उसके बाद less का यूज करोगे less के बाद आप subject उसके बाद आप should का यूज करके object लगाओगे वर्व के बाद जैसे मैं मुझे बोलना है कि मुझे बात मत करो कहीं ऐसा नहों कि मैं तुमें मार दू don't talk to me less I should slap you don't talk to me less I should slap you मुझे बात मत करो कहीं ऐसा नहों कि मैं तुमको मार दू या आप ऐसे बोल दो कि work hard less you should fail मेनत करो कहीं ऐसा नहों कि तुम fail हो जाओ work hard less you should fail तो इस तरीके से गाईज लेश्ट का यूज हमेशा कर सकते हैं आप कहीं ऐसा नहों कि sense में और याद रखना कि लेश्ट के बाद हमेशा should का यूज किया जाता है जहां भी लेश्ट का यूज करोगे वहाँ आपको should लगाना ही लगाना है तो इस तरीके से गाईज आप sentence बना सकते हो वेल गाईज आस वीडियो में इतना ही जरूर बताना की वीडियो कैसी लगी और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और कॉमेंट की ज़रू बताइए मैं आपसे एगले वीडियो मिलता हूँ तिलने टेक केर कीप प्रक्टिसिंग और थैंक्स पर वाचिंग